Jai Jai Shri Radhe. साथियों, मैं मनोज वैष्णव Sampurn Braj Darshan चैनल में आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ब्रजमंडल में हमारे भगवान श्याम सुंदर और किशोरी राधा रानी ने अनेकों लीलाएं की हैं। आज हम आपको जिस यात्रा पर लेकर आए हैं वो बहुत ही दिव्य स्थान है और यहाँ भगवान श्री कृष्ण ने ऐसी लीलाएं की हैं जिसका कि आज हम आपको संपूर्ण वर्णन सुनाएंगे। किस प्रकार से Govardhan का उत्पन्न कैसे यहाँ पर ब्रज क्षेत्र में हुए, कैसे आज वो तिल तिल करके घट रहे हैं और किस प्रकार से ये सबसे प्रिय स्थान श्री राधा रानी जी और श्री कृष्ण का है, उसके बारे में आपको हम यहाँ पर आज संपूर्ण जानकारी देंगे। मेरा आपसे निवेदन है कि आप इस Govardhan यात्रा को अगर कर रहे हैं तो कृपया करके पूरी करें, क्योंकि शास्त्रों में लिखा है इस यात्रा को बीच में अधूरी नहीं छोड़ते हैं। तो आप संपूर्ण यात्रा करें। और हम पहुंच चुके हैं ये दान घाटी मंदिर पर, जहां पर श्री कृष्ण जी ने दान दान किया था और इसी उसकी वजह से यहाँ पर दान घाटी नाम पड़ा। तो यहाँ पर आप श्री गिरिराज जी महाराज के दान घाटी के दर्शन कर रहे हैं। बहुत ही अद्भुत दर्शन आप यहाँ पर कर रहे हैं और ये Govardhan धाम में पड़ता है। Govardhan की परिक्रमा अब प्रारंभ होगी और ये परिक्रमा 27 तारीख से लेकर 4 तारीख तक चलेगी। यहाँ पर हमारे ब्रज में इसको मुड़िया पूनो कहते हैं। मुड़िया पूनो क्यों कहते हैं? हर जगह पर Guru purnima कहते हैं, लेकिन यहाँ पर मुड़िया पूनो इस वजह से कहते हैं कि एक संत हुए थे जिनका नाम था सनातन गोस्वामी, और जो सनातन गोस्वामी थे वो पूरे Govardhan की परिक्रमा लगाते, वृंदावन से मथुरा आते, मथुरा से Govardhan, Govardhan की पूर, पूरी परिक्रमा लगाकर फिर वापस वृंदावन धाम पहुंचते। तभी से उनका ये नियम था कि रोज परिक्रमा लगाकर ही वो भोजन किया करते थे। और उन्होंने जब अपना शरीर त्यागा तब उनके शिष्यों ने श्री Govardhan की परिक्रमा उनके शरीर को लेकर कराई थी और उन्होंने अपने सभी परिचितों का और जितने भी उनके जो शिष्य थे सब लोगों ने अपने सिर मुड़वाए और तब यहाँ पर परिक्रमा की। तभी से इस पवित्र दिन का नाम ब्रज क्षेत्र में मुड़िया पूनो पड़ा और आज उसी मेले में हम आपको लेकर चल रहे हैं। ये देखिए आप किस प्रकार का यहाँ पर भाव है, किस प्रकार से यहाँ पर लोग परिक्रमा करते हैं। कुछ लोग पैदल चल के परिक्रमा करते हैं, नंगे पैर परिक्रमा करते हैं, कुछ लोग दंडवती परिक्रमा करते हैं। तो हम आपको यहाँ की संपूर्ण जानकारी अब प्रारंभ करते हैं। तो जो मथुरा से 21 किलोमीटर की दूरी पर ये जो स्थान है, ये बरसाना और मथुरा दोनों के लगभग बीच में पड़ता है और यहाँ से Govardhan से पास में ही राधा कुंड है और उस राधा कुंड की भी संपूर्ण परिक्रमा लगती है। तो ये 21 किलोमीटर की परिक्रमा है, सात सात कोसीय परिक्रमा इसको कहते हैं। तो अब हम प्रारंभ करते हैं इस परिक्रमा का। श्री Govardhan में जो गोलोक से उत्पत्ति हुई थी उसकी क्या कथा है, उसके बारे में हम आपको संपूर्ण अवगत कराते हैं। गर्ग संहिता के ग्रंथ के अनुसार एक बार गोलोक धाम में श्री राधा कृष्ण ने अपनी प्रेममयी रास लीला की और रास लीला के अंत में श्री कृष्ण राधा रानी के ऊपर बड़े प्रसन्न हुए। श्री कृष्ण को प्रसन्न देखकर राधा रानी बोली, हे जगदीश्वर, यदि आप रास में मेरे प्रेम से इतने प्रसन्न हैं तो मैं आपके सामने अपनी मन की प्रार्थना व्यक्त करना चाहती हूँ। भगवान बोले, हे प्रिय, तुम मेरे मन में जो इच्छा है मुझसे मांग लो। तुम्हारे प्रेम के कारण मैं तुम्हें अदेय वस्तु भी दे सकता हूँ। तब राधा, श्री राधा ने कहा, वृंदावन में यमुना के तट पर दिव्य नुकुंज में आप रास के लिए कुछ ऐसा योग्य एकांत मनोरम स्थान प्रकट कीजिए। तब भगवान बोले, एकांत लीला के योग्य एक स्थान है, मैं उसका चिंतन करके आपको बताता हूँ। नेत्र कमलों द्वारा अपने हृदय की ओर देखा और उसी समय गोपी समुदाय को देखते देखते श्री कृष्ण के हृदय के अनुराग में मूर्तिमान अंकुर की भांति एक ऐसा प्रकट तेज प्रकट हुआ कि जो रास भूमि में गिरकर वह पर्वत के आकार में बढ़ गया और वो सारा दिव्य पर्वत रत्नों से युक्त था, सुंदर झरनों और कंदराओं से युक्त, और उसकी बड़ी शोभा हो रही थी। उस पर अशोक के वृक्ष थे, कदम के वृक्ष थे, बकुल के वृक्ष थे, लताएं पताएं और ऐसी मनोरम दृश्य जिसका वर्णनों में कुछ कहा नहीं जा सकता है। उस पर्वत पर अनेकों प्रकार की पक्षी नित्य नित्य उस पर अपनी चहचहाट कर रहे थे। एक ही क्षण में वह पर्वत एक लाख योजन विस्तृत शेष की तरह सौ कोटि योजन लंबा हो गया। उसकी ऊंचाई पचास करोड़ योजन की हो गई। पचास कोटि योजन में फैला हुआ वह पर्वत सदा के लिए गजराज के समान स्थित दिखाई देने लगा। उसके कोटि कोटि योजन विशाल सैकड़ों शिखर हो गए। उन शिखरों से Goverdhan parvat उसी प्रकार सुशोभित हुआ, मानो स्वर्णमयी उन्नत में से महल शोभा पा रहा हो। कोई कोई विद्वान उसे गिरी का goverdhan, दूसरे लोग अनेकों नाम से goverdhan को पुकारने लगे। तब goverdhan ने इस पर गोलोक में वहां से कोहला मच गया। यह देखकर श्री हरि उठे और अपने साक्षात हाथ से शीघ्र ही उसे ताड़ना दी और बोले कि हे goverdhan गिरिराज, हम अब यहाँ पर आना चाहते हैं और तुम अपना आकार अब मत बढ़ाओ और इसको यहीं पर रोक दो, इतना ही बड़ा आप रहो। तब श्री राधा रानी जी बहुत प्रसन्न हुई। श्री राधा रानी एकांत स्थल में श्री हरि के साथ सुशोभित होने लगी। यह सर्वतीर्थमयी लता कुंजों से श्याम आभा धारण करने वाला यह श्रेष्ठ गिरी मेघ आज भी यहाँ पर है, जो कि गोलोक धाम से यहाँ goverdhan में विराजमान हैं। गर्ग संहिता में वृंदावन खंड में बताया गया है कि भगवान श्री कृष्ण ने असंख्य ब्राह्मणों के अधिपति गोलोक के नाथ, जो सब कुछ करने में समर्थ हैं, जब पृथ्वी का भार उतारने के लिए स्वयं इस भूतल पर पधारने लगे, तब उन्होंने जनार्दन देव और अपनी प्राण वल्लभा राधा से कहा, प्रिय, तुम मेरे वियोग से भयभीत रहती हो, अतः तुम भी भूतल पर चलो। राधा रानी बोली, हे प्राणनाथ, जहाँ पर वृंदावन नहीं है, जहाँ पर यमुना नहीं है, जहाँ goverdhan parvat नहीं है, वहाँ मेरे मन को सुख नहीं मिल सकता। श्री राधा रानी की यह बात सुनकर स्वयं हरि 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 ने चौरासी कोस धाम में यह goverdhan parvat यमुना नदी को भूतल पर भेजा और उसी समय चौरासी कोस की परिक्रमा में यह पर्वत आज भी 21 किलोमीटर की परिक्रमा यहाँ पर हम देते हैं। तो उसी परिक्रमा को आज हम आपको यहाँ करा रहे हैं। संपूर्ण जानकारी इनकी एक और है कि एक समय पर ये मुनि श्रेष्ठ पुलस्त्य जी के भूतल पर भ्रमण करने के लिए गए। उन महामुनि ने द्रोणाचल के पुत्र को श्याम वर्ण वाले श्रेष्ठ पर्वत goverdhan को देखा, जिसके ऊपर लताएं पताएं सुशोभित हो रही थी, निर्झरों के झरझर से शब्द गूंज रहे थे। इस पर्वत पर बड़ी शांति विराज रही थी और उनकी कंदराओं के कारण वह मंगलमय धाम जाना पड़ता था। सैकड़ों शिखर के सुशोभित रत्नमय मनोहर शैल तपस्या करने के लिए बहुत ही अच्छा स्थान उनको लगा और वो वहीं पर रुक गए। वहाँ पर अनेकों प्रकार के पक्षी, मृग, बंदर आदि पशु पक्षी भी थे। उनके उस पर्वत पर उनको इतनी शांति मिली कि जो मुनिवर पुलस्त थे उनके मन में पर्वत को प्राप्त करने की इच्छा हो गई। इसके लिए वे govardhan के पिता श्री द्रोणाचल के समीप गए और बोले कि द्रोण, मैं काशी का निवासी हूँ और मैं तुम्हारे निकट यहाँ पर आया हूँ। तुमने मेरी अनेकों प्रकार की यहाँ पर सभी प्रकार की इच्छाएं पूरी की, क्योंकि मैं तो तुम्हारा यहाँ पर अतिथि था और तुमने मेरा जो अतिथि है उस अतिथिगण का सम्मान किया। संपूर्ण तरीके से तुमने मुझे यहाँ पर संतुष्ट किया है। अब मेरा समय जाने का हो गया है, तो आप मुझे कुछ दक्षिणा और दें जिससे मैं तुम्हें यहाँ आशीर्वाद देकर निकल सकूं। इतनी बात सुनकर बोले कि मांगो महाराज, आप क्या मांगना चाहते हैं? तो उन्होंने तो पहले ही सोच लिया कि मैं इनके पुत्र जो govardhan हैं उनको मांगूंगा, और उन्होंने यही इच्छा अपनी प्रकट कर दी। और इतने में ही पुलस्त जी की यह बात सुनकर पुत्र स्नेह से विभल हुए, द्रोणाचल के नेत्रों में आंसू भराए। उसने ने पुलस्त ऋषि मुनि से कहा, महामुनि, मैं पुत्र स्नेह से बहुत ही ज़्यादा व्याकुल हूँ। यह पुत्र मुझे अत्यंत प्रिय है तथा आपके श्राप से भयभीत होकर मैं इसे अपने हाथों में देता हूँ। फिर वह पुत्र से बोले, बेटा, तुम मुनि के साथ करुणामय कर्म क्षेत्र भारतवर्ष में चले जाओ। श्री govardhan ने कहा, मुनि, मेरा शरीर आठ योजन लंबा, दो योजन ऊंचा और पांच योजन चौड़ा है। ऐसी दशा में आप किस प्रकार मुझे लेकर चलेंगे? पुलस्त जी बोले, बेटा, तुम मेरे हाथ पर बैठकर सुखपूर्वक चले चलो। जब तक काशी नहीं आ जाती तब तक मैं तुम्हें हाथ पर ही ढोए कर ले चलूंगा। तब govardhan ने कहा कि महाराज, आप जहाँ भी मुझे भूमि पर एक बार रख दोगे वहाँ की भूमि से मैं पुनः उठ नहीं पाऊंगा। पुलस्त जी बोले, मैं इस लेकर तुम्हें भारतवर्ष के कोस कौशल देश में तुम्हें कहीं भी रास्ते में नहीं रखूंगा, यह मेरी प्रतिज्ञा है। और चल दिए। उन्होंने मुनि ने अपनी हथेली पर रखा और नेत्रों में आंसू भर आए। उसने दाहिने हाथ पर रखकर पुलस्त मुनि लोगों को अपना तेज दिखाते हुए धीरे धीरे चले और ब्रजमंडल में आ पहुंचे। goverdhan parvat को अपने पूर्ण जन्म की बातों का स्मरण था। ब्रज में आने पर उसने मार्ग में ही अपने मन में सोच लिया, यहाँ ब्रज में श्री भगवान श्री कृष्ण अवतार लेंगे और ग्वाल वालों के साथ बाल लीला तथा किशोर लीला करेंगे। इतना ही नहीं, वे श्री हरि यहाँ दान लीला, मान लीला भी करेंगे, अतः मुझे यहाँ से अत्यंत दूर नहीं जाना चाहिए। यह ब्रजभूमि और यह यमुना नदी गोलोक से यहाँ आई हैं। श्री राधा रानी के साथ भगवान श्री कृष्ण को भी यहाँ शुभागमन होगा। उनका उत्तम दर्शन पाकर मैं कृतकृत हो जाऊंगा। मन ही मन ऐसा विचार करके goverdhan मुनि ने अपनी हथेली पर अपने शरीर का बहुत अधिक भार बढ़ा दिया। उस समय मुनि अत्यंत थक गए। उन्हें पहले कहीं हुई जो बात थी वो ध्यान नहीं रही और बाहर बाढ़ जो उसका भार था उससे पीड़ित होकर लघु शंका से निवृत्त होने के लिए चले गए। शौच क्रिया करने से जल में स्नान करने के पश्चात मुनिवर पुलस्त्य से उत्तम पर्वत govardhan से कहा, उठो, अब उठो। अधिक भार से संपन्न होने के कारण जब वह दोनों हाथों से नहीं उठा तब महामुनि पुलस्त्य ने उसे अपने तेज और बल से उठा लेने का उपक्रम किया, किंतु वह उंगल भी टस से मस न हुआ। तब पुलस्त्य जी बोले, गिरिश्रेष्ठ चलो, भार अधिक न बढ़ाओ, अब मत इतना भार बढ़ाओ। और मैं जान गया तुम रूठे हुए हो, शीघ्र बताओ तुम्हारा क्या अभिप्राय है। govardhan parvat बोले, मुनि मेरा इसमें कोई दोष नहीं है, आपने ही मुझे स्थापित किया है, अब आप यहाँ से मुझे नहीं उठा कर ले जा सकते। अपनी यह प्रतिज्ञा मैंने पहले ही प्रकट कर दी थी। यह उत्तर सुनकर मुनि श्रेष्ठ पुलस्त्य की सारी इंद्रियां क्रोध से फड़क उठी। उन्होंने उन्हें श्राप दे दिया कि जिस मकसद से मैं तुम्हें यहाँ से लेकर जाने के लिए था, द्रोण पुत्र को श्राप दिया, हे पर्वत तू बड़ा ही ढीठ है, तूने मेरा मनोरथ पूर्ण नहीं किया, इसलिए तू प्रतिदिन तिल तिल भर क्षीण होता चला जा। यह श्राप दे दिया और अपने कार्य में व्यस्त होकर काशी धाम लौट गए। उसी दिन से यह govardhan parvat प्रतिदिन तिल तिल करके क्षीण होता चला आ रहा है। जब तक भागीरथी गंगा और govardhan parvat इस भूतल पर विद्यमान हैं, तब तक कली का प्रभाव कदापि नहीं बढ़ेगा। govardhan का यह प्रकट चरित्र परम पवित्र और मनुष्यों के बड़े-बड़े पापों का नाश करने वाला है, जो भूमंडल में रुचिर, अद्भुत और उत्तम मोक्ष प्रदान करने वाला है। इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है। एक दूसरा उल्लेख govardhan के संबंध में ब्रजमंडल में आने का और सुना जाता है, वह इस प्रकार है। जिस समय श्री राम जी सागर पर सेतु बांध रहे थे और बानर इधर उधर से बड़े बड़े पर्वत पत्थर लाकर नल नील के आगे एकत्रित कर रहे थे, श्री हनुमान जी उत्तरांचल से govardhan को कंधे पर रखकर ला रहे थे। ब्रजमंडल में प्रवेश करते ही देववाणी हुई कि सेतु पूर्ण हो चुका है और उस आकाशवाणी को सुनकर अब जो पर्वत पत्थर नहीं चाहिए, श्री हनुमान जी ने उस वाणी को सुनकर govardhan को कहा कि ब्रजमंडल में ही आपको मैं यहाँ पर उतार रहा हूँ। तब हरि भक्त govardhan ने कहा, हे महावीर, मुझे आपने भगवान श्री राम के चरण स्पर्श से वंचित कर दिया है, मैं आपको श्राप देता हूँ। हनुमान जी ने कहा, आप मुझे क्षमा कीजिए, मुझे भगवान राघवेंद्र से इस वचन का कारण पूछने दीजिए, फिर आप जैसा चाहें करें। श्री हनुमान जी ने श्री राम को आकर सब वृत्तांत सुनाया। उन्होंने कहा, जो पत्थर सेतु बांध में काम आए हैं वो तो मेरे चरण स्पर्श से विमुक्त हो जाएंगे, किंतु वह जो goverdhan parvat नित्य ब्रज में परकर है उसे मैं द्वापर के अंत में श्री कृष्ण अवतार के समय निरंतर कुछ दिन अपने हाथ पर धारण करके रखूंगा और उसे सारे विश्व में अपनी मधुरतम लीलाओं का प्रेम पात्र बनाकर वहां पर स्थापित करूंगा। तब ब्रजवासियों की पूर्ण नई इष्ट देव रूप में प्रतिष्ठित करूंगा। यह जानकर goverdhan parvat अपने मन में आनंदित हुए। और अब हम आपको उस कथा के बारे में बताने जा रहे हैं जो यहाँ पर सबसे अधिक हुई है, किस प्रकार से यहाँ पर govardhan parvat को जाना जाता है। तो इस Parikrama को लगाने का फायदा ये है कि आपकी कैसी भी कोई समस्या हो, बस आप govardhan महाराज से अपने सच्चे दिल से कह दीजिए कि हे govardhan बाबा, मेरा ये काम हो जाए, मैं आपकी Parikrama देने आऊँगा। तो ये govardhan बाबा आपके काम को जरूर बनाते हैं। तो ब्रजधाम में govardhan की जो पूजा प्रारंभ हुई है वो किस प्रकार से हुई है उसके बारे में अब हम आपको बताते हैं। श्री ब्रजधाम में श्री नंद महाराज और सभी ब्रजवासी गण एक स्थान पर बैठकर जल ले रहे थे और हर साल में भादों में द्वादशी तिथि पर स्वर्ग के राजा इंद्र की पूजा करते और श्री गिरिराज महाराज की महिमा देवराज इंद्र की महिमा से भी अधिक है। उन्हें ये ज्ञान नहीं था।
एक दिन श्री कृष्ण ने देखा कि ब्रज में सभी गोप इंद्र के लिए यज्ञ करने की तैयारी कर रहे हैं। भगवान श्री कृष्ण तो सबके अंतर्यामी हैं, सर्वज्ञ हैं, उनसे कोई बात छुपी नहीं रहती है, वे सब जानते हैं। फिर भी वो इस प्रकार से नंद बाबा को और उन जो बड़े बूढ़े गोप वहाँ पर बैठे थे उनसे पूछा, पिताजी आप लोगों के सामने ये कौन सा भारी काम, कौन सा उत्सव आ गया है, इसका क्या फल है, किस उद्देश्य से, कौन लोग किन साधनों से ये यज्ञ किया करते हैं? पिताजी आप मुझे ये अवश्य बताइए, आप मेरे पिता हैं और मैं आपका पुत्र हूँ। ये बात सुनने के लिए मुझे काफ़ी उत्कटता हो रही है। नंद बाबा ने कहा, बेटा इंद्र भगवान वर्षा करने वाले मेघों के स्वामी हैं और ये मेघ उन्हीं को अपने रूप में वे समस्त प्राणियों को तृप्त करने वाले और जीवन दान करने वाला जल बरसाते हैं। देवाधिदेव ब्रह्मा शंकर आदि भी सभी लोग यहाँ पर शासन करने वाले हैं। केशव भगवान श्री कृष्ण ने नंद बाबा और दूसरे ब्रजवासियों की बात सुनकर इंद्र की पूजा बंद और गिरिराज जी की पूजा प्रारंभ करने के लिए अपने पिता नंद बाबा से कहा। श्री कृष्ण ने कहा, पिताजी प्राणी अपने कर्म के अनुसार पैदा होता है और कर्म से ही मर जाता है, उसे उसके कर्म के अनुसार ही सुख दुख और मंगल के नियमों जो निमित्तियां हैं उनकी प्राप्ति होती है। यदि कर्मों को ही सब कुछ न मानकर उनके भिन्न भिन्न अलग अलग तरीके के फल देने वाले ईश्वर भी अगर जान जाए कि वह कर्म करने वालों को ही उनके कर्म के अनुसार फल दे सकता है, कर्म न करने वालों पर उसकी कोई प्रभुता नहीं चल सकती। जब सभी प्राणी अपने अपने कर्मों का फल भोग रहे हैं तब हम इंद्र की क्या आवश्यकता है। पिताजी, जब वे पूर्व संस्कार के अनुसार प्राप्त होने वाले मनुष्यों के कर्म फल को ही नहीं बदल सकते तब उनके क्या प्रयोजन है। अपने विवाहित पति को छोड़कर जार पति का सेवन करने वाली ब्रह्म व्यभिचारिणी स्त्री कभी शांति लाभ नहीं करती। वैसे ही जो मनुष्य अपनी आजीविका चलाने के लिए एक देवता को छोड़कर किसी दूसरे की उपासना करते हैं उससे उन्हें कभी सुख नहीं मिलता। ब्राह्मण वेदों के अध्ययन से, क्षत्रिय पृथ्वी पालन से, वैश्य और शूद्र ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्यों की सेवा से अपनी जीविका का निर्वाह करते हैं। तो इस प्रकार से श्री कृष्ण जी ने उनको अनेकों बातें बताईं और जब उनकी ये बातें बताईं तो उनके जो राज्य था वहाँ पर बड़े-बड़े लोग हमारे अधीन हैं, हमारे गांव के पास में ही घर ही है, हम लोग सदा के वनवासी हैं, हम वन और पहाड़ों में ही रहते हैं, इसलिए हम लोग गौओं, ब्राह्मणों और गिरिराज का पूजन करने की तैयारी कर रहे हैं। इंद्र के लिए जो सामग्रियां इकट्ठी की गई हैं, उन्होंने इस यज्ञ को अनुष्ठान होने के लिए अनेकों प्रकार के पकवान, खीर, हलवा, पूड़ी आदि को लेकर मूंग की दाल तक बनाए जाते हैं। ब्रज का सारा दूध एकत्र कर लिया जाता है। वेदवाणी ब्राह्मणों के द्वारा भली भांति हवन कराया जाए तथा अनेकों प्रकार के अन्न, गौएं और दक्षिणाएं दी जाएं और भी चंडाल, पतित तथा कुत्तों को भी यथा योग्य वस्तुएं देकर गायों को चारा दिया जाए। फिर गिरिराज को भी भोग लगाया जाए। इसके बाद खुद प्रसाद खाकर पीकर सुंदर सुंदर वस्त्र पहनकर गहनों से सजा दिया जाए और चंदन लगाकर गौ, ब्राह्मण, अग्नि और गिरिराज Govardhan की प्रद प्रदक्षिणा की जाए। नंद बाबा आदि गोपों ने श्री कृष्ण की युक्तिपूर्ण बात सुनकर बड़ी प्रसन्नता से स्वीकार कर ली और श्री कृष्ण के कहे अनुसार नंद बाबा और आदि गोपों ने श्री गिरिराज जी की पूजा के लिए और ब्राह्मणों को आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए चल दिए। और जब वो वहाँ पर चल दिए तो गाड़ियों में सवार होकर भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं का गान करते हुए Giriraj ji ki parikrama करने लगे। भगवान श्री कृष्ण गोपों को विश्वास दिलाने के लिए गिरिराज जी के ऊपर एक दूसरा विशाल शरीर धारण करके प्रकट हो गए तथा मैं गिरिराज हूँ, इस प्रकार से कहते हुए सारी सामग्री आरोगने लगे। भगवान श्री कृष्ण ने अपने उस स्वरूप को दूसरे ब्रजवासियों के साथ स्वयं ही प्रणाम किया और कहने लगे, देखो कैसा आश्चर्य है, गिरिराज ने साक्षात प्रकट होकर हम पर कृपा की है। ये चाहें जैसा रूप धारण कर सकता है। आओ अपना और गौओं का कल्याण करने के लिए इस गिरिराज को हम नमस्कार करें। ये देखें आप, ये गिरिराज जी का मुखारबिंद है। यही वो स्थान है जो गिरिराज जी का यहाँ पर ही उनको इस प्रकार की लीलाएं की थी। ये देखें आप किस प्रकार से आप Govardhan जी की परिक्रमा कर रहे हैं, यहाँ पर कितना आनंद आ रहा है। तब उन्होंने कहा कि नंद बाबा, बड़े बड़े गोपों ने गिरिराज जी की विधिवत पूजा की और फिर श्री कृष्ण के साथ ब्रज में लौट आए।
अब देवराज इंद्र अपनी पूजा न होने के कारण अत्यंत क्रोधित हो गए। उन्होंने ब्रजमंडल को नष्ट करने के लिए अपने शक्तिशाली बड़े-बड़े मेघों को भेजा और मेघों ने यहाँ आकर प्रबल वर्षा प्रारंभ कर दी। वर्षा से सारा ब्रजमंडल जल से भरने लगा और इस दुरावस्था से सभी ब्रजवासियों ने श्री कृष्ण की शरण में जाकर अपनी रक्षा हेतु प्रार्थना की। भगवान ने देखा कि वर्षा और ओलों की मार से पीड़ित होकर सब बेहोश हो रहे हैं। वे समझ गए कि यह सारी करतूत इंद्र की है। वे मन ही मन कहने लगे, अच्छा मैं अपनी योग माया से इसको भली भांति जवाब दूंगा। ये मूर्खता बस अपने को लोकपाल मानते हैं, इनके ऐश्वर्य और धन का मैं घमंड तोड़ दूंगा, चूर चूर कर दूंगा यह सारा ब्रजमंडल। ये देखें आप, ये जो परिक्रमा लगा रहे हैं, ये डंडौती परिक्रमा लगा रहे हैं। अनेकों लोग यहाँ पर आके डंडौती परिक्रमा लगाते हैं। तब श्री कृष्ण ने कहा कि मैं एकमात्र मैं ही तुम्हारा रक्षक हूँ, अतः मैं अपनी योग माया से इसकी रक्षा करूँगा। शरणागत रक्षा करना तो मेरा ही व्रत है। तो जो केवल एक बार मेरी शरण में आ जाता है और मैं तुम्हारा हूँ इस प्रकार याचना करता है, उसे मैं संपूर्ण प्राणियों के अभय कर देता हूँ और यह मेरा व्रत भी है। तो इस प्रकार से कहकर भगवान श्री कृष्ण ने खेल खेल में ही एक हाथ से गिरिराज Govardhan को उखाड़ लिया और जैसे ही छोटे बालक बरसाती छत्ते के नीचे पुष्प को उखाड़ कर हाथ में रख लेते हैं, वैसे ही उन्होंने उस पर्वत को धारण कर लिया। इसके बाद भगवान ने गोपों से कहा, माताजी, पिताजी और ब्रजवासियों, तुम लोग अपनी गौओं और सब सामग्रियों के साथ इस पर्वत के गड्ढे में आकर आराम से बैठ जाओ। तुम देखोगे कि यहाँ पर ऐसी शंका न करना कि मेरे हाथ से यह पर्वत गिर पड़ेगा। तुम लोग तनिक भी मत डरो। इस आंधी पानी के डर से तुम्हें बचाने के लिए ही मैंने ये युक्ति रची है। तब श्री कृष्ण ने इस प्रकार सबको आश्वासन दिया और ढांढस बताया। तब सबके अपने ग्वाल बाल और अपने गोधन, अपने जो उनके पुरोहित थे और उनके साथ जो बछिए गाय, सब Govardhan के नीचे आ गए। भगवान श्री कृष्ण ने सब ब्रजवासियों को देखते देखते भूख प्यास की पीड़ा आरंभ, विश्राम की आवश्यकता आदि सब कुछ भुलाकर सात दिन तक लगातार उस पर्वत को उठाए रखा। श्री कृष्ण वहां से डग भी न पाए और इधर उधर भी नहीं हुए। भगवान श्री कृष्ण ने वृष्टि धारा को रोकने के लिए नारायणी शक्ति का सुदर्शन चक्र और पर्वत को ऊपर के से नीचे जल रोकने के लिए शेष नाग जी जल में जैसे ही वहाँ पे एक जैसे नाव रहती है, ठीक इसी प्रकार ब्रजवासियों की रक्षा की। श्री कृष्ण की योग माया का प्रभाव देखकर इंद्र को आश्चर्य का ठिकाना ना रहा। अपना संकल्प पूरा न होने के कारण उसकी सारी हेकड़ी निकल गई और वो बंद हो गई, वो भौचक्के रह गया। इसके बाद उन्होंने मेघों को अपने आप वर्षा करने से रोक दिया। जब गोवर्धनधारी श्री कृष्ण ने देखा कि वह भयंकर आंधी और घनघोर वर्षा बंद हो गई है और आकाश से बादल छट गए हैं, सूर्य दिखने लगा है, तब उन्होंने गोपों से कहा, मेरे प्यारे गोपों, अब तुम लोग अपनी स्त्रियों, गोधनों और बच्चों के साथ बाहर निकल आओ। देखो अब आंधी पानी बंद हो गया है तथा नदियों का पानी भी उतर गया है। भगवान की ऐसी आज्ञा पाकर सब ब्रजवासी धीरे धीरे निकलकर बाहर आए। सर्वशक्तिमान भगवान श्री कृष्ण ने सब प्राणियों को देखते देखते खेल ही खेल में श्री गिरिराज को पूर्ववत उसके स्थान पर रख दिया और शेषनाग जी अपने स्थान को चले गए तथा सुदर्शन चक्र श्री कृष्ण की नारायणी रूप में सहमति हो गई। ब्रजवासियों का हृदय प्रेम, ब्रजवासियों के हृदय में प्रेम का आवेग भर रहा था। पर्वत को रखते ही श्री कृष्ण दौड़कर आए और उन्हें हृदय से लगाने और चूमने लगा। सबके मन में उन्होंने अपना अपना सत्कार किया। बड़ी बड़ी बूढ़ी गोपिकाओं ने बड़े बड़े आनंद और स्नेह से दही, चावल, जल आदि से उनको मंगल तिलक किया और अपने हृदय में शुभ आशीर्वाद देते हुए यशोदा रानी, रोहिणी जी और नंद बाबा तथा बलवानों में श्रेष्ठ बलराम जी को स्नेह से होकर श्री कृष्ण को हृदय से लगा लिया तथा आशीर्वाद दिया। उस समय आकाश में स्थित देवता और जितने भी गंधर्व, चारण आदि सब प्रसन्न होकर श्री कृष्ण जी की स्तुति करते हुए उन पर फूलों की वर्षा करने लगे और तदंत रूप गंधर्व राज श्री कृष्ण की मधुर लीलाओं का गान करने लगे। इसके बाद श्री कृष्ण ने ब्रज की यात्रा की। उनके बगल में बलराम जी चल रहे थे और उनके प्रेमी ग्वाल वाल उनकी सेवा कर रहे थे। उनके साथ ही प्रेममयी गोपिकाएं भी अपने हृदय को आकर्षित करने वाली, उसमें प्रेम जगाने वाली श्री कृष्ण की गोवर्धन धारण आदि लीलाओं का गान करती हुई बड़े आनंद से ब्रज में लौट आईं। जब भगवान श्री कृष्ण ने गिरिराज गोवर्धन को धारण करके मूसलाधार वर्षा से ब्रजवासियों को बचा लिया, तब कामधेनु बधाई देने के लिए आईं।
और स्वर्ग से देवराज इंद्र अपने अपराध की क्षमा मांगने के लिए आए। भगवान ने तिरस्कार से इंद्र को बहुत लज्जित किया, इसलिए उन्होंने एकांत स्थान में भगवान के पास जाकर अपने सूर्य के समान तेजस्वी मुकुट से उनके चरणों का स्पर्श किया। परम तेजस्वी भगवान श्री कृष्ण का प्रभाव देखकर और सुनकर इंद्र का घमंड चूर चूर हो गया। मैं तीनों लोकों का स्वामी हूँ। अब उन्होंने हाथ जोड़कर अपनी स्तुति की, हे प्रभु, हे भगवान, मैं आपको नमस्कार करता हूँ। आप सर्वज्ञानी हैं, पुरुषोत्तम हैं, सर्वात्मा वासुदेव हैं। आप यदुवंशियों के एकमात्र स्वामी, भक्त वत्सल और सबके चिंता की दूर करने वाले हैं। मैं आपको बारंबार नमस्कार करता हूँ और अपने जीवन में समान कर्म को नहीं, स्वतंत्रता से अपने भक्तों को तथा अपनी इच्छा के अनुसार शरीर स्वीकार किया है। आप शरीर से विशुद्ध ज्ञान स्वरूप हैं, आप सब कुछ हैं, सबके कारण आप हैं, सबकी आत्मा आप हैं। मैं आपको बारंबार नमस्कार करता हूँ। इस प्रकार की जो है इंद्र ने स्तुति की। तब गिरिराज जी के जो अंग हैं, उनकी जो स्थिति है, उनका जो वर्णन है, वो गर्ग संहिता ग्रंथ से मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। बहुलाक्ष ने प्रश्न अनुसार श्री नारद जी से बोले, हे राजन, जहाँ जिस अंग की प्रसिद्धि है वही गिरिराज का उत्तम अंग माना गया है। गणना करने के लिए कोई भी ऐसा स्थान नहीं है जो गिरिराज का अंग न हो। जैसे ब्रह्म में सर्वत्र विद्यमान हैं और सारे अंग उसी के हैं, उसी प्रकार विभूति भाव की दृष्टि से goverdhan के जो शाश्वत अंग माने जाते हैं उनका मैं वर्णन आपको करता हूँ। श्रृंगार मंडल के अघो भाव से श्री goverdhan का मुख है, जहाँ भगवान ने ब्रजवासियों के साथ अन्नकूट का महोत्सव किया। मानसी गंगा goverdhan के दोनों नेत्र हैं, चंद्र सरोवर नासिका हैं, गोविंद कुंड उदर है और श्री कुंड चिबुर है, राधा कुंड goverdhan की जिह्वा है और ललिता सरोवर कपोल हैं, गोपाल कुंड कान है, कुसुम सरोवर कर्णांत भाग हैं और मिथिलेश्वर जिस शिला पर मुकुट चिन्हित है उसे गिरिराज का ललाट समझो। चित्रशाला उनका मस्तक है और बांधनी शिला उनकी ग्रीवा है।
तथा उनका जो कति प्रदेश बतलाया गया है वो द्रोण तीर्थ श्रेष्ठ देश में और उनके जो पेट में है वो है कदम खंड हृदय स्थल है और श्रृंगार मंडल तीर्थ उनका जीवात्मा है। श्री कृष्ण चरण चिन्ह महात्मा Govardhan का मन है और बुद्धि उनका ऐरावत चरण चिन्ह है। उनका चरण सुरभि के चरण में महात्मा Govardhan के पंख हैं। पूंछ कुंड में पूंछ की भावना की जाती है। वत्स कुंड में उनका बल, रुद्र कुंड में क्रोध और इंद्र सरोवर में काम की स्थिति है। कुबेर तीर्थ उनका उद्योग स्थल है। ब्रह्म तीर्थ उनकी प्रसन्नता का प्रतीक है और पुराण वेत्ता पुरुष यम तीर्थ में Govardhan के अहंकार की स्थिति सर्वत्र गिरिराज जी के अंग बताए गए हैं, जो समस्त पापों को हर लेने के लिए जो नर श्रेष्ठ गिरिराज जी इस विभूति को सुनता है, वह योग दुर्लभ गोलोक नामक परम धाम को जाता है। अब मैं आपको एक ऐसी कथा और बताने जा रहा हूँ जो श्री Govardhan की पूजा विधि का महात्म है कि किस प्रकार से गिरिराज जी की पूजा होती है। श्री भगवान ने कहा, जहाँ गिरिराज जी की पूजा करनी हो वहाँ उनके नीचे की धरती को गोबर से लीप कर वहीं पर सामग्री रखनी चाहिए और इंद्रियों को बस में रखकर बड़े भक्ति भाव से सहस्त्र होकर मंत्र पढ़ते हुए ब्राह्मणों के साथ रहकर गंगा जल, यमुना जल से गिरिराज को स्नान करना चाहिए। फिर श्वेत और गोदुग्ध की धारा से पंचामृत से स्नान कराकर पुनः यमुना जल से नहलाएं। उसके बाद गंध, पुष्प, वस्त्र, आसन, भली भांति की जो मालाएं होती हैं फूलों की, उनको आभूषण सहित उत्तम दीपमाला समर्पित करके Giriraj ji की परिक्रमा करें। इसके बाद साष्टांग प्रणाम करके दोनों हाथ जोड़कर इस प्रकार से कहें, जो श्री वृंदावन के अंगों में अवस्थित तथा गोलोक के मुकुट हैं, पूर्व ब्रह्म परमात्मा के छत्र रूप गिरिराज Govardhan को हमारा बारंबार नमस्कार है। तदंतर पुष्पांजलि अर्पित करें और उसके बाद घंटा, झांझ, मृदंग आदि मधुर ध्वनि से करने वाले बाजे बजाते हुए गिरिराज जी की आरती करें। फिर उनको इस प्रकार से मंत्र पढ़ते हुए अपने ऊपर लावा की वर्षा करें और श्रद्धापूर्वक गिरिराज जी के समीप अन्नकूट स्थापित करें। फिर चौसठ कटोरों को पांच पंक्तियों में रखकर उसमें तुलसी दल मिश्रित गंगा यमुना का जल भर दें और फिर एकात चित्रित होकर Giriraj जी की सेवा में छप्पन भोग अर्पित करें और उसमें आप होम करके ब्राह्मणों की पूजा करें तथा गौओं और देवताओं को भी गंध पुष्प चढ़ाते हुए अत्यंत श्रेष्ठ ब्राह्मणों को सुगंधित मिष्ठान भोजन कराकर अन्य लोगों को यहाँ तक कि चंडाल भी छूट न पाए उत्तम भोजन दें। इसके बाद गोपियों और गोपों के समुदाय गौओं को नृत्य करते हुए मंगल गीत गाए और जय जयकार करते हुए Govardhan पूजन को संपन्न करें। जहाँ Govardhan नहीं है वहाँ Govardhan puja की विधि है, यह सुनो। गोबर से Govardhan का बहुत ऊंचा आकार बनाएं, फिर उन्हें पुष्प समूहों, लता और जालों से, सींकों से सुशोभित करके उसे ही Govardhan की गिरी मानकर सदा भूतल पर मनुष्यों को उसकी पूजा करनी चाहिए। यदि कोई Govardhan की शिला ले जाकर पूजन करना चाहे तो जितना बड़ा बिस्तर लिया जाए उतना ही स्वर्ण उस पर्वत पर छोड़ दें। जो बिना स्वर्ण दिए वहां की शिला ले जाएगा वह महारोवन नरक में पड़ेगा। तो इस प्रकार की यहाँ की कथा है कि गिरिराज की जो शिला है उसकी जो सेवा करता है उसे सातों दीपों से युक्त पृथ्वी के सर्वत्र तीर्थों का स्नान का फल प्राप्त होता है। जो व्यक्ति प्रतिवर्ष गिरिराज जी की महापूजा करता है वह इस लोक में संपूर्ण सुख भोग कर परम लोक के मोक्ष को प्राप्त कर देता है। अब श्री Govardhan में जो हरिदास हैं उनकी भी यहाँ पर अनेकों लीलाएं हुई हैं। तो एक बार यहाँ पर goverdhan parvat हरिदास जी चूड़ामणि यहाँ पर श्री कृष्ण जी बलराम के चरण स्पर्श से हर्षित होकर निर्मल जल से सुकोमल और उन्होंने इस प्रकार से उनकी स्तुति की। उसमें ध्रुव, प्रहलाद, नारद, व्यास, शुक्रान, शुक्रादि आदि चूड़ामणियों ने भगवान की सेवा की, लेकिन श्री Govardhan ने जिस प्रकार अपने शरीर को श्री गोविंद की सेवा कार्य में नियुक्त कर दिया, ऐसा किसी ने भी नहीं किया। श्रीमद् भगवत में अनेकों भक्तों के नाम इस उल्लेख में मिलते हैं। केवल तीन व्यक्तियों को ही हरिदास के नाम से जाना जाता है, जैसे श्री युधिष्ठिर महाराज, श्री उद्धव जी और श्री Govardhan जी। इन तीनों के मध्य श्री Govardhan महाराज श्रेष्ठ हैं। इसका कारण श्री कृष्ण बलराम सखाओं और गायों आदियों की सेवा श्री गिरिराज जी ने अपने शरीर पर ही जल पीने हेतु सुंदर सरोवर, विश्राम हेतु वहां पर गुफा, खाने के लिए फल से भरे हुए वृक्ष, श्रृंगार हेतु फूलों के बगीचे, कुंज, वेदी इत्यादि का निर्माण कर दिया। अतः वही सर्वश्रेष्ठ भक्त श्रोमणी हैं। इस कारण उनकी कृपा हेतु श्री दास गोपाल स्वामी पाद ने govardhan के तट पर निवास हेतु govardhan जी से बहुत प्रकार की प्रार्थनाएं की हैं। अब हम आपको बताते हैं कि जो govardhan का महात्म्य है वो किस प्रकार से है। तो देवर्षि बहुलाश्व राजा से बोले, हे राजन, गोमती गंगा गोदावरी के तट पर विजय नाम से प्रसिद्ध एक ब्राह्मण रहता था। वह अपना ऋण वसूल करने के लिए पापनाशिनी मथुरापुरी में आया और अपना कार्य पूरा करके जब वह घर को लौटने लगा तब govardhan के तट पर गया और वहां से उसने एक गोल पत्थर ले लिया। धीरे धीरे वन प्रास्त होता गया और जब वह ब्रह्म ब्रजमंडल से बाहर निकल गया तब उसे अपने सामने से आता एक घोर राक्षस दिखाई दिया। उसका मुंह उसकी छाती में था, उसके तीन पैर और छह भुजाएं थीं, परंतु हाथ तीन ही थे और बहुत ही मोटे मोटे नाक और एक हाथ उसका ऊंचा था। उसकी सात लंबी लंबी जीभें थीं और रोएटे कांटों के समान थे। अपनी बड़ी बड़ी आंखों से लाल उसकी आंखें हो रही थीं, दांत टेढ़े मेढ़े और भयंकर थे। वह राक्षस बहुत भूखा था, अतः वह घूर घूर कर शब्द करता हुआ वहां खड़े हुए ब्राह्मण के सामने आया। भय से ब्राह्मण ने गिरिराज के पत्थर को उस राक्षस को मारा। गिरिराज की शिला का स्पर्श होते ही वह राक्षस शरीर छोड़कर श्याम सुंदर रूपधारी हो गया। उसके विशाल नेत्र प्रफुल्लित और कमल पत्र के समान शोभा पाने लगे और वनमाला में वहां पर पीताम्बर मुकुट और कुंडलों से उसकी बड़ी शोभा होने लगी। हाथ में बंसी बेते हुए दूसरे कामदेव के समान प्रतीत होने लगे। इस प्रकार दिव्य रूप धारणी होकर उसे दोनों हाथ जोड़कर ब्राह्मण देवता को बारंबार प्रणाम किया। उस दिव्य रूपी सिद्ध ने ब्राह्मण श्रेष्ठ को बोला, तुम धन्य हो, क्योंकि दूसरों को संकट से बचाने के लिए पुण्य कार्य में लगे हुए हो। हे महामत महामते, आज तुमने मुझे राक्षस की योनि से छुटकारा दिला दिया। इस पाषाण के स्पर्श मात्र से मेरा कल्याण हो गया। तुम्हारे बिना दूसरा कोई मेरा उद्धार करने में समर्थ नहीं था। ब्राह्मण बोले, मैं तो तुम्हारी बात सुनकर आश्चर्य में पड़ गया हूँ। मुझ में तुम्हारा उद्धार करने की शक्ति नहीं है। पाषाण के स्पर्श का फल है वह भी मैं नहीं जानता। अतः तुम ही बताओ कि कहाँ ब्राह्मण श्रीमान गिरिराज goverdhan parvat साक्षात श्री हरि का रूप हैं। उनके दर्शन मात्र से ही मनुष्य कृतार्थ हो जाता है और गंधमादन की यात्राएं करने से मनुष्य को जिस फल की प्राप्ति होती है उसे कोटि गुना पुण्य गिरिराज के दर्शन से होता है। केदारनाथ तीर्थ में पाँच हजार वर्षों की तपस्या करने से जिस फल की प्राप्ति होती है वही फल वही फल Goverdhan parvat पर तप करने से मनुष्य को क्षण भर में प्राप्त हो जाता है। और एक भार स्वर्ण का दान करने से जिस पुण्य की प्राप्ति होती है, जिस फल की प्राप्ति होती है, उससे कोटि गुना पुण्य श्री गिरिराज पर एक मनसा स्वर्ण का दान करने से ही मिल जाता है। जो मंगलप्रस्थ पर्वत पर सोने की दक्षिणा देता है, वह सैकड़ों पापों से मुक्त होने पर भी भगवान विष्णु का साक्ष्य प्राप्त नहीं कर सकता। भगवान के उसी पदों को मनुष्य गिरिराज का दर्शन करने मात्र से ही पा लेता है। श्री गिरिराज के समान पुण्य तीर्थ दूसरा कोई नहीं है। श्रवंग पर्वत, कूटक पर्वत और कोलक पर्वत पर सोने से मढ़े सींग वाली एक करोड़ गौओं का दान करता है। वह ब्राह्मण भी यत्न पूर्वक पूजन करके महान पुण्य का भागी होता है। उसकी अपेक्षा भी लाख गुना पुण्य Goverdhan parvat की यात्रा करने से सुलभ हो जाता है और ऋण मुक्त देवगिरी और संपूर्ण पृथ्वी की यात्रा करने पर मनुष्य जिस पुण्य को प्राप्त करता है, उसे गिरिराज Govardhan की यात्रा करने पर उसके भी कोटि गुना अधिक फल उसे प्राप्त हो जाता है। अतः गिरिराज के समान तीर्थ न हो तो पहले कभी नहीं हुआ हो, भविष्य काल में होगा। और श्री शैल पर दस वर्षों तक रहने तथा विद्याधर कुंड में जो प्रतिदिन स्नान करता है, वह पुण्यमात्मा मनुष्य सौ यज्ञ अनुष्ठान का फल पा लेता है। परंतु Goverdhan parvat के पंचकुंड पुंछ कुंड में एक दिन स्नान करने वाला मनुष्य कोटि यज्ञों के साक्षात अनुष्ठान का पुण्य फल प्राप्त पा लेता है, इसमें कोई संशय नहीं है। तब विंध्याचल एक अश्वमेघ यज्ञ का अनुष्ठान करके मनुष्य स्वर्ग लोक का अधिपति हो जाता है, परंतु इस Goverdhan parvat पर जो यज्ञ करके उत्तम दक्षिणा देता है, वह स्वर्ग लोक के मस्तक पर पैर रखकर भगवान विष्णु के धाम को चला जाता है। चित्रकूट पर्वत पर रामनवमी के दिन पश्यशुनी मंदकानी मंदाकिनी में वैशाख की तृतीया को पर पारियात्र पर्वत पर पूर्णिमा को कुराचल पर, पर द्वादशी के दिन नीलांचल पर और सप्तमी को इंद्रकील पर्वत पर जो स्नान दान और तप आदि का पुण्य कर्म किए जाते हैं वो सब कोटि गुनी हो जाते हैं। इसी प्रकार भारतवर्ष के Govardhan तीर्थ तीर्थ में जो स्नान आदि करके शुभ फल प्राप्त किया जाता है वह अनंत गुना हो जाता है। और बृहस्पति के सिंह राशि में स्थित होने पर गोदावरी में, कुंभ राशि में स्थित होने पर हरिद्वार में, पुण्य नक्षत्र आने पर पुष्कर पुष्कर में सूर्य ग्रहण होने पर, कुरुक्षेत्र में चंद्र ग्रहण होने पर, काशी में फागुन आने पर और नैमिषारण्य में एकादशी के दिन, शुक्र तीर्थ में कार्तिकी की पूर्णिमा में, गढ़मुक्तेश्वर में जन्माष्टमी के दिन, मथुरा में मथुरा में जन्माष्टमी के दिन, द्वादशी के दिन और खांडव वन में कार्तिक की पूर्णिमा को बटेश्वर नामक महावट के पास मकर संक्रांति लगने पर प्रयाग तीर्थ में बौद्ध तीर्थ योग आने पर ब्रह्मसिटी में श्री रामनवमी के दिन उद्योग सरयू के तट पर शिव चतुर्थी को शुभ वैद्यनाथ वन में सोम रावगन अमावस्या को गंगा सागर संगम में दशमी को सेतु बंद पर तथा सप्तमी को रंग तीर्थ में दान तप दान जप और जो भी पूजा वहाँ पर होती है उसका जो शुभ फल प्राप्त किया जाता है वह कोटि गुना हो जाता है। इनके सबके पुण्य फल केवल Goverdhan parvat की यात्रा करने से ही प्राप्त हो जाता है। जो भगवान श्री कृष्ण में मन लगाकर निर्मल गोविंद कुंड में स्नान करता है वह भगवान श्री कृष्ण का साक्षात रूप प्राप्त कर लेता है, इसमें कोई संशय नहीं है। Goverdhan parvat पर जो मानसी गंगा है उसमें डुबकी लगाने से समानताएं करने वाले सहस्त्रों से अश्वमेघ यज्ञ तथा सैकड़ों राजसूय यज्ञ भी यही हैं। और सिद्धि ने यहाँ पर बोला है, हे विश्वेश्वर, अपने साक्षात गिरिराज का दर्शन स्पर्श तथा वहाँ स्नान किया है, अतः इस भूतल पर आपसे बढ़कर दूसरा कोई नहीं है। यदि आपको विश्वास न हो तो मेरी ओर देखिए, मैं बहुत बड़ा महापातकी था, किंतु govardhan की शिला का स्पर्श होने मात्र से ही मैंने भगवान श्री कृष्ण का साक्षात रूप प्राप्त कर लिया। पूर्व उल्लेख में सिद्ध की बात यह सुनकर ब्राह्मण को बड़ा ही विस्मय हुआ। गिरिराज के प्रभाव को जानकर उसने सिद्ध से पुण्य प्रश्न किया, हे महाभाग, इस समय तुम साक्षात दिव्य रूपधारी दिखाई देते हो, परंतु पुनर्जन्म में तुम कौन थे और कौन सा पाप तुमने किया था जिसकी वजह से तुम्हें ये राक्षस की योनि प्राप्त हुई? तो उसने कहा, पुनर्जन्म में एक बहुत बड़ा धनी वैश्य था और अत्यंत समृद्ध वैश्य। बालक होने के कारण मुझे बचपन से ही जुआ खेलने की आदत पड़ गई और जुआ धारियों में मैं सबसे चतुर समझा जाने लगा। आगे चलकर मैं वैश्या में आसक्त हो गया और कुपथ पर चलने पर मैं मदिरा के मदरसे से वहाँ रहने लगा। ब्राह्मण, इसके कारण मुझे अपने माता पिता और पत्नी की ओर से बड़ी फटकार मिलने लगी। एक दिन मैंने माँ बाप को तो जहर देकर मार डाला और पत्नी को साथ लेकर कहीं जाने के बहाने निकला। रास्ते में मैंने तलवार से उसकी हत्या कर दी। इस तरह उन सबके धन को हत्या कर मैं उस वेश्या के साथ दक्षिण दिशा में चला गया और मेरी दुष्टता का परिचय दक्षिण में जाकर अत्यंत निर्दयतापूर्वक लूटपाट का काम करने लगा। एक दिन उस वेश्या को भी मैंने अंधेरे के कुएं में डाल दिया। डाकुओं में मैं ही हो गया। मैंने फांसी लगाकर सैकड़ों मनुष्यों को मौत के घाट उतार दिया। विश्व पर धन के लोभ से मैंने सैकड़ों ब्राह्मण हत्याएं की हैं, क्षत्रिय हत्याएं की हैं और वैश्य हत्याएं की हैं, शूद्र हत्याएं की हैं। संख्या तो हजारों तक पहुंच गई होगी। एक दिन की बात है कि मैं मांस लाने के लिए रोज की तरह मृगों का वध करने के लिए वन में गया। वहाँ एक सर्प के ऊपर मेरा पैर पड़ गया और उसने मुझे ढस लिया। फिर तो तत्काल मेरी मृत्यु हो गई और यमराज के भयंकर दूतों ने आकर मुझे दुष्ट और महापातकी भयानक वृंदगरों से पीट पीट कर बांधा और नरक में पहुंचा दिया। मुझे महादुष्ट मानकर कुंभी पाक की नरक में डाला गया और वहाँ एक महीने तक वहाँ पर मुझे रखा और इस तरह चौरासी लाख नरकों से प्रत्येक में अलग अलग यमराज की यातनाओं में से एक एक वर्ष तक वहाँ पर मुझे इसी प्रकार से डालते रहे। और जब मैं वहाँ से निकलता रहा, भारतवर्ष में कर्म वासना के अनुसार मेरा दस बार तो सुअर की योनि में जन्म हुआ और सौ बार ब्याध की योनि में जन्म हुआ। फिर सौ जन्मों तक ऊंट का की योनि में जन्म हुआ और उतने ही जन्मों तक भैंसा हुआ। उसके बाद सहस्त्र जन्म मुझे सर्प की योनि में रहना पड़ा। फिर कुछ दुष्ट मनुष्यों ने मिलकर मुझे मार डाला। विश्व पर इस तरह दस हजार वर्ष बीतने पर जल शून्य विपिन में ऐसा विकराल और महाखल राक्षस हुआ जैसा कि आपने अभी देखा था। एक दिन किसी शूद्र के शरीर से आवष्टि होकर ब्रज में गया। वहाँ वृंदावन के निकटवर्ती यमुना के सुंदर तट पर हाथ में छड़ी लिए हुए कुछ श्याम वर्ण वाले श्री कृष्ण के पार्षद खड़े थे और मुझे पीटने लगे। उनके द्वारा तिरस्कृत होकर मैं ब्रजभूमि से इधर भाग आया। तब से बहुत दिनों तक मैं भूखा रहा और तुम्हें खाने के लिए यहाँ आया। इतने में ही तुमने मुझे गिरिराज के पर्वत पत्थर से मार दिया। मुझ पर साक्षात श्री कृष्ण की कृपा हो गई, जिससे मेरा कल्याण हो गया। श्री नारद जी कहते हैं, बहुलाश्वर, वह इस प्रकार कह ही रहा था कि गोलोक से एक विशाल रथ उतरा। वह सहस्त्रों से सूर्यों के समान तेजस्वी था और उसमें दस हजार घोड़े लगे हुए थे। नरेश्वर, उसमें हजारों पहियों के चलने की ध्वनि होती थी। लाखों पार्षद उसकी शोभा बढ़ा रहे थे। मंजीर और शूद्र घटकाओं के समूह से आच्छादित वह रथ अत्यंत मनोरथ दिखाई देता था। ब्राह्मण के देखते देखते उसको सिद्धों को लेने के लिए जब वह रथ पर आया तब ब्राह्मणों और सिद्ध दोनों ने उस दिव्य रथ को नमस्कार किया। तदंतर वह सिद्ध उस पर आरूढ़ होकर दिग्मंडल को प्रकाशित करता हुआ परस्पर श्री कृष्ण लोक में पहुंच गया, जो निकुंज लीला के कारण ललित और परम मनोरथ है। वह ब्राह्मण Goverdhan का प्रभाव जान गया था, इसलिए वहां से लौटकर समस्त गिरिराजों के देवता Govardhan गिर गिरी पर वहां पर आया, उसकी परिक्रमा और उसको प्रणाम करके अपने घर को गया। श्री नारद जी ने कहा, बहुलाश्व, इस प्रकार मैंने यह विचित्र और उत्तम मोक्षदायक श्री गिरिराज खंड तुम्हें कहकर सुनाया है। पापी मनुष्य भी इसका श्रवण कर ले, स्वप्न में भी, भी कभी उग्र दंडधारी प्रचंड यमराज का दर्शन नहीं करता। जो मनुष्य गिरिराज के यश से परिपूर्ण गोपराज श्री कृष्ण को नूतन केली के रहस्य को सुनाता है, वह देवराज इंद्र की भांति इस लोक में सुख भोगता है और नंदराज के समान परलोक में शांति का अनुभव करता है। अब बात करते हैं हम मुख्य उसकी, तो ये आप देख रहे हैं कुसुम सरोवर, बहुत ही अद्भुत और बहुत ही दिव्य यह सरोवर है। अब यहाँ पर आषाढ़ महीने की पूर्णिमा की तिथि को Guru purnima अतः अथवा मुड़िया पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। इसके संबंध में प्रथम कारण श्री कृष्ण द्वापर में व्यासदेव ने इस विधि को जन्म ग्रहण किया था। उनके द्वारा लिखित पुराणों में जीव जगत को निरंतर और परमार्थिक ज्ञान प्रदान हो रहा है, जिससे उसको जगत गुरु कहा गया है। इसी दिन को याद रखने के लिए सभी लोग इस तिथि में व्यास पूजा अथवा गुरु पूजा किया करते हैं और अतः इस तिथि को Guru purnima भी कहा जाता है। इसी तिथि को वैष्णवगण अपने गुरुदेव श्री प्रेम सहित पूजा किया करते हैं। और दूसरा कारण है सनातन गोस्वामी श्री महाप्रभु जी के आज्ञा अनुसार मस्तक पर मुंडन कराकर ब्रज में आकर Govardhan के चकुलेश्वर में भजन किया करते थे और नित्य Giriraj ji ki parikrama लगाया करते थे। उनके भजन प्रभाव से ब्रजवासी लोग उन्हें बहुत ही स्नेह और गुरु भाव से देखने लगे। उपरोक्त तिथि को उन्होंने अपना शरीर त्याग दिया। ब्रजवासी लोग उनके स्मरण कर रखने के लिए इस तिथि को Giriraj ji ki parikrama लगाते हैं और इस तिथि को मुड़िया पूनम के नाम से भी जाना जाता है। कुछ और ऐसे शब्द हैं जो गिरिराज जी में परिक्रमा लगाने की नियमावली है। शास्त्रों के नियमों के अनुसार पैदल और नंगे पैर लगाने का ही विधान है, मगर असमर्थ के लिए वाहनों का भी प्रयोग कर सकते हैं। परिक्रमा प्रणाम करके ही प्रारंभ करना चाहिए और प्रणाम करके ही समाप्त करना है। जहाँ से परिक्रमा उठाई है वहीं परिक्रमा समाप्त करना है। श्री Govardhan parvat के ऊपर नहीं चढ़ना चाहिए, क्योंकि ये शास्त्रों के अनुसार श्री Govardhan शिला श्री कृष्ण का अभिन्न स्वरूप है। श्री Govardhan को दाएं हाथ की तरफ रखते हुए परिक्रमा करनी चाहिए। इसलिए Govardhan की दाएं तरफ कभी थूकना, शौच, लघु संख्या इत्यादि अशौच कर्म नहीं करने चाहिए। परिक्रमा के कुंड में सरोवर, मानसी गंगा, श्री राधा कुंड, श्याम कुंड, गोविंद कुंड आदि में पाँव नहीं धोने चाहिए। इसके लिए कुंड में सरोवर के तट पर ही नल कुआं की व्यवस्था है, वहीं पर धोने चाहिए। कुंड में स्नान अथवा आचमन किया जा सकता है। कुंड या सरोवर में साबुन लगाकर कपड़े धोना, तेल लगाना इत्यादि कर्म नहीं करने चाहिए। परिक्रमा में श्री गिरिराज जी की तरफ पीठ और पैर लंबा करके नहीं बैठना चाहिए और ना ही लेटना चाहिए। परिक्रमा प्रारंभ में और समाप्त करते समय अपने इष्ट देवता का पूजन, ब्राह्मण वैष्णव पूजन, यथाशक्ति अनुसार भोजन दान जरूर करना चाहिए। यहाँ तक हो सके सांसारिक वार्तालाप को त्याग कर पवित्र अवस्था में हरिनाम और भजन कीर्तन करते हुए परिक्रमा लगानी चाहिए। परिक्रमा करते समय किसी भी प्राणी को दुख नहीं देना चाहिए। परिक्रमा विधि और विस्तृत जानकारी किसी अभिज्ञ ब्राह्मण अथवा पंडित से ही लेनी चाहिए और दुग्ध धारा द्वारा परिक्रमा करते समय लगातार धार देनी चाहिए। दंडवती परिक्रमा के संबंध में परिक्रमा करते समय नाखून काटना, साबुन लगाना, तेल लगाना, पलंग पर सोना, बाल काटना इत्यादि कार्य नहीं करने चाहिए। परिक्रमा यहाँ तक जाती है जहाँ से आगे नहीं बढ़ानी चाहिए। दंडवत प्रणाम और साष्टांग प्रणाम इन आठों अंगों को पृथ्वी से श्री भगवान के संपर्क में रहना चाहिए। दोनों भुजाएं, चारों पाम, दोनों घुटने, वक्ष, छाती, मस्तक, नेत्रों से भगवान का दर्शन, मन से भगवान का ध्यान और वाणी से श्री Govardhan भगवान का, हे भगवान मुझ पर कृपा कीजिए, परम पाप महामशी, हे भगवान मैं आपकी शरण में हूँ, मेरी रक्षा कीजिए। इस प्रकार शरीर के आठों अंगों को श्री भगवान के निविष्ट करके दंडवत प्रणाम और साष्टांग प्रणाम का नियम है।
एक एक दंडवत प्रणाम के बाद फिर पूरी तरह उठकर प्रणाम करना चाहिए। दंडवत और साष्टांग प्रणाम करते समय कमर के ऊपर सब कपड़े उतार देने चाहिए, फिर दंडवत और साष्टांग प्रणाम करना चाहिए। जो व्यक्ति इस दस, पचास, सौ, हजार ऐसा एक स्थान पर दंडवती परिक्रमा लगाते हुए चलते हैं, उन्हें ऐसी ही दंडवती परिक्रमा लगानी चाहिए, मगर गिनती की संख्या बढ़ानी या कम नहीं करनी चाहिए। सप्तकोशीय श्री Giriraj ji ki parikrama, संपूर्ण परिक्रमा सात कोस इक्कीस किलोमीटर की है। कोई भक्त अपनी सुविधा अनुसार Goverdhan को दो भागों में भी विभाजित कर दो दिन में लगाते हैं। इन दोनों परिक्रमाओं को छोटी और बड़ी परिक्रमा के नाम से पुकारा जाता है। परिक्रमा के मध्य में Goverdhan गांव पड़ता है। इसके उत्तर दिशा में राधा कुंड और दक्षिण दिशा में पूंछरी गांव स्थित है। Goverdhan दान घाटी से आने और पूंछरी जतीपुरा होते हुए पुनः Goverdhan आने की बड़ी परिक्रमा कहलाती है, जो चार कोस बारह किलोमीटर की है। Goverdhan से उद्धव कुंड होते हुए राधा कुंड, फिर यहाँ से पुनः वापस Goverdhan आने वाली परिक्रमा छोटी परिक्रमा कहलाती है। यह परिक्रमा तीन कोस की छः किलोमीटर में संपन्न होती है। परिक्रमा भक्त लोग अपनी इच्छा अनुसार देते हैं। इसमें संपूर्ण परिक्रमा सात कोस एक दिन में समाप्त करना श्रेष्ठ है। सात कोसी गिरिराज परिक्रमा में बहुत सी छोटी परिक्रमा है, जैसे मानसी गंगा, राधा कुंड, गोविंद कुंड इत्यादि। परिक्रमा करते समय कुछ भजन कीर्तन जरूर करने चाहिए। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, राधे श्याम मिला दे श्याम मिला दे, राधे राधे Goverdhan में राधे राधे, परिक्रमा में राधे राधे, बरसाने में राधे राधे, वृंदावन में राधे राधे, कुंज गली में राधे राधे, Goverdhan तट पर राधे राधे, यमुना तट पर राधे राधे इत्यादि। श्री Goverdhan महाराज तेरे माथे मुकुट विराज रहे हो, तेरे कानन कुंडल सोहे रहे और गल बैजंती माल हो, तेरे माथे मुकुट विराज रहे हो। श्री Goverdhan महाराज तेरे अंग में जामा में सरिया सरिया और पटका लाल गुलाल होए, तेरे माथे मुकुट तेरे मुकुट में मुरलिया होए और ठोड़ी पर हीरा लाल होए, तेरे माथे मुकुट विराज रहे, तेरे मानसी गंगा निकट रहे, तेरे मानसी गंगा निकट रहे और जामे वहे दूध की धार होए, धार धार तेरे माथे पर मुकुट रहे। तो पे पान चढ़े तो पे फूल चढ़े और तो पे चढ़े दूध की धार, तेरे माथे मुकुट होए तो तेरे दूध चढ़े और फूल चढ़े तो दे जरे दिन रात, तेरे माथे मुकुट विराज रहे। तेरे सात कोस की परिक्रमा, तेरे सात कोस की परिक्रमा और चकलेश्वर है विश्राम, हो विश्राम तेरे माथे मुकुट। तो सप्तकोश की परिक्रमा इस प्रकार से करनी चाहिए। श्री गिरिराज govardhan parikrama दान घाटी से पूंछरी अथवा राधा कुंड के बीच में किसी भी स्थान से चालू की जा सकती है, लेकिन जहाँ से परिक्रमा शुरू हो वहाँ पर ही परिक्रमा को विश्राम देना चाहिए। यह परिक्रमा सामर्थ्य रूप से प्रतिदिन लगाई जाती है। इसके अलावा पूर्णिमा, अमावस्या, अधिक महीना इत्यादि तिथियों में अधिक भक्त लोग Giriraj ji ki parikrama लगाते हैं तथा आषाढ़ मास के Guru purnima, मुनिया पूर्णिमा तिथि अवसर पर लगभग 15-20 लाख भक्त परिक्रमा लगाते हैं। इस ग्रंथ में हम govardhan की श्री दान घाटी की परिक्रमा से प्रारंभ की है। हमने दान घाटी से सप्तकोशीय परिक्रमा आप लोगों को यहाँ पर कराई है। अब जो दान घाटी है govardhan गांव के मध्य ही परिक्रमा मार्ग पर मथुरा बरसाना रोड पर दक्षिण भाग पर दान घाटी मंदिर है। इस स्थान पर पूर्णमासी देवी सहायता से श्री कृष्ण राधा जी और सखियों सहित दान लिया करते थे तथा श्री राधा और सखियों के हास्य विनोद किया करते थे। इस लीला के कारण यह स्थान दान घाटी के नाम से प्रसिद्ध है। दान के लिए चिंतामणि ग्रंथ के अनुसार दान लीला के संबंध में एक बार श्री नंद महाराज ने अपने पुत्र दे अनुभयद्य निमित्त govardhan तट पर गोविंद कुंड के निकट महर्षि भांगुरी के द्वारा एक महती यज्ञ का आयोजन किया। यह यज्ञ का नियम था कि इस यज्ञ में यदि कोई गोप नारी अपने हाथों से स्वयं दूध धरताती प्रदान करे तो उसकी मनोकामना पूर्ण होती है। ब्रज में यह शर्त फैल जाने पर श्री राधा जी अपनी सखियों के साथ हवन सामग्री लेकर वहां के लिए चल दी और शुक-, शुक्र पक्षी मुख से सहित श्री राधा जी के आने का समाचार सुनकर श्री कृष्ण अपने सखाओं सहित govardhan मार्ग में दान रूपी बनकर बैठ गए। श्री राधा जी को आते देखकर श्री कृष्ण बोले, हम यहाँ दानी राजाओं के अनुसार दान लेने के लिए बैठे हुए हैं, हमें दान देकर तुम लोग यहाँ से जा सकती हो। यह सुनकर सखियाँ बोली, हमने तो यहाँ दान लेने वालों के बारे में कभी नहीं सुना। इस पर श्री कृष्ण दान लेने के लिए सखियों से छड़ते हुए कहने लगे, हमें गले का लॉकेट ही दे दो। तो कभी हाथों की कंगनी मांगने लगे, तो कभी बोले अपने यौवन का ही दान कर दो। यह सुनकर सखियां मुस्कुराती हुई बोली, हमने तो कभी यौवन का दान नहीं सुना। और सुनकर कन्हैया, हम तुम्हें पहचान गए, तुम बड़े नटखट हो, हमारी पूजा का समय निकला जा रहा है और तुम हमें जल्दी मार्ग दो, अभी हमारे पास तुमको देने के लिए कुछ नहीं है। ऐसा सुनकर श्री कृष्ण ने राधा जी की इशारा करते हुए इनको छोड़ दिया, पीछे दान प्रदान कर इन्हें वापस ले जाना। इस प्रकार वार्तालाप के पश्चात सखीगणों ने श्री राधा कृष्ण को वेदी पर बैठाकर उनका मिलन करवा दिया। ये आप मानसी गंगा देख रहे हैं, यहाँ पर लोग दूध की धार से अनेकों प्रकार की पूजा करते हैं। इनके लौटने पर एक बार यशोदा नंदन ब्रजवासी गंगा का स्नान बनाकर गंगा जी की तरफ चलते पहुँचे तो उन्हें ये मानसी गंगा प्राप्त हुई। तब से मानसी गंगा में स्नान करने से गंगा जी का स्नान करने का ही फल प्राप्त होता है। तो आप लोगों ने ये हमारा वीडियो संपूर्ण रूप से पूरी govardhan ki parikrma आप लोगों ने की। हमने आपको मानसी गंगा के भी दर्शन यहाँ पर कराए हैं और आप लोगों ने सभी दर्शन किए और संपूर्ण govardhan ki parikrma की। तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। अब आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंचाएं इस कथा को, क्योंकि ऐसी कथाएं बहुत ही मुश्किलों से मिलती हैं। और ये पर्व अब आ रहा है, आज से प्रारंभ हो रहा है। अब हमारी परिक्रमा समाप्त होती है। राधे राधे, बांके बिहारी लाल की जय। आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करें और अगर पहली बार जुड़े हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको इस प्रकार की अनेकों श्री कृष्ण से जुड़ी लीलाओं से हम आपको परिचित कराते रहेंगे और हम आपको ब्रज के कण कण से मिलवाते रहेंगे। राधे राधे और बांके बिहारी लाल की जय, श्री गिरिराज धरण की जय। ये देखें आप, इस प्रकार से परिक्रमा पूर्ण होने पर इस प्रकार से निवेदन किया जाता है सभी।